कूलिंग जस्ट डबल हो जाएगी।
मैं आपको कंडीशन भी दिखाऊंगा कैमरा अंदर डाल के कि
ये आ गई हमारी Cooling coil, फोम डालनी है, दिख रही है आपको? सेम इधर, और हवा बिल्कुल चिल्ड आ रही है, ठंडी हवा।
हेलो फ्रेंड्स, आज की video most important video video specially होने वाली है आपके एसी सिस्टम के ऊपर। और एसी सिस्टम का जो हार्ट होता है उसको बोलते हैं हम लोग Cooling coil या फिर ईवेपोरेटर कॉइल। इस कॉइल में जब भी गंदगी जमा हो जाती है तो आपका एसी काम नहीं करता, और जब इसके अंदर गंदगी बहुत ज़्यादा जमा हो जाएगी तो उसको क्लीन करने के लिए कोई चारा नहीं होता। आपको ये पूरा डैशबोर्ड रिमूव करना पड़ता है क्योंकि कॉइल इस डैशबोर्ड के अंदर है, आप उसको देख भी नहीं पाते। तो आज की वीडियो में स्पेशली बिना डैशबोर्ड को खोले हुए Cooling coil को हम क्लीन करेंगे। और क्लीन करने का तरीका इतना आसान बता दूंगा कि कोई भी घर पे कर सकता है, किसी भी टेक्नीशियन की आपको जरूरत नहीं होगी। क्लीन करने के बाद कूलिंग जस्ट डबल हो जाएगी, अंदर से आने वाली स्मेल मिट्टी की हो या फिर कोई बैक्टीरिया जितने भी हैं सारे खत्म हो जाएंगे और आपको फ्रेश एयर फील होगी और इससे एसी की लाइफ भी बढ़ जाती है।
है।
और हाँ, क्लीन करने से पहले मैं आपको कंडीशन भी दिखाऊंगा कैमरा अंदर डाल के कि Cooling coil कहाँ होती है, लोकेशन क्या है और अभी किस कंडीशन में कितनी गंदी है। और क्लीन करने के लिए मैं यूज करूंगा 3M का एयर कंडीशनर क्लीनर। और हाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज देखने की होगी कि कैसे यूज किया जाए कि इसके आप बेस्ट रिजल्ट ले पाएं। आपने सिर्फ इंसर्ट किया और स्प्रे कर दिया, कोई फायदा नहीं, वेस्ट हो जाएगा। तो सही तरीका भी मैं बताऊंगा। और क्लीन करने के बाद Cooling coil कैसी दिख रही है वो भी कैप्चर करके आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। कितना इफेक्टिव ये फोमिंग प्रोडक्ट है, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, सारी चीजें समझ जाएंगे। लेकिन स्पेशली आज आपको इस टाटा पंच की Cooling coil भी दिखा दूंगा, कहाँ Cooling coil होती है और कैसे क्लीन करते हैं। और Cooling coil के साथ साथ ये जो डक्ट होती है, स्पेशली डक्ट के अंदर डस्ट जमा हो जाती है जिसकी स्मेल हमको आती है, कई बार डस्ट निकल रही होती है, तो वो डक्ट भी क्लीन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले आपको Cooling coil की लोकेशन दिखा दूं मैं। तो देखो जी, इसके नीचे होती है Cooling coil, स्टीयरिंग के नीचे यहाँ पे आपको Cooling coil मिलती है, लेकिन आपको ऐसा एक्सेस नहीं मिलेगा, दिखेगी नहीं। सबसे पहला काम आपको करना होगा, ये दो स्क्रू निकालने पड़ेंगे, मैंने पहले ही लूज़ करके लिए हैं जी। एक ये स्क्रू है और एक ये ऊपर लगा हुआ है। इसके बाद आपका ये कवर आ जाएगा बाहर। सिंपल, ये लगा हुआ है आपका Cabin Filter. इस Cabin Filter को रिमूव करना है हमें। ये आ गया बाहर, कितना गंदा है ये देख लीजिए। और ये गाड़ी चली हुई लगभग 18,000 किलोमीटर, एक साल हो चुका है गाड़ी को। अब इसके बाद देखेंगे कि एक ये फ़िल्टर अपने आप नीचे आ गया। ये कुछ इस तरह से रहता है। ये आपको ऐसा लगेगा एक ही फ़िल्टर था, लेकिन यहाँ पे एक फ़िल्टर और है। इस स्ट्रिप को पकड़ के नीचे करेंगे इस तरह से, ये आ गया हमारा दूसरा फ़िल्टर। ये आ गया जी AC filter या Cabin Filter, जो भी आप कह लीजिए। इसकी कंडीशन कैसी है ये देख लीजिए। और ये जो है ये प्रोटेक्ट करता है डस्ट को, ताकि Cooling coil पे डस्ट ना जाए। फिर भी थोड़ी बहुत डस्ट जाती है। आपको एक बार पहले की कंडीशन दिखाता हूँ जी, पहले है कैसी। फ़िल्टर रख देते हैं इधर, इसको बाद में क्लीन करेंगे। जगह बहुत टेढ़ी है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कैमरा अंदर करके आपको Cooling coil दिखाने की। देखो जी, यहाँ से हमने फ़िल्टर निकाला था और ये आ गई हमारी Cooling coil.
ये दिख रही है आपको, इसको बोलते हैं हम लोग इवेपोरेटर कॉइल या फिर Cooling coil. ये जो यूनिट है यही यूनिट ठंडा होता है हमारी गैस से और फिर उससे हमको हवा मिलती है। और इसको क्लीन करना ये एक टिपिकल टास्क होता है। अब आप देखो जी कितनी गंदी हो चुकी है ये। ये अभी ये जो मक्खी वगैरह चिपकी हुई दिख रही है आपको, अब इसके ऊपर और लेयर जम जाएगी और गंदा हो जाएगा। जब बहुत ज़्यादा गंदा हो जाएगा तो फिर कोई चारा नहीं होता, इस पूरे यूनिट को बाहर निकालना पड़ता है और पूरा यूनिट बाहर निकाल के तब क्लीन होता है। और उस प्रोसेस में हमारी गैस भी ख़राब होती है, गैस को निकालना पड़ता है। अब ये फाइनली यूज़ करना है हमको प्रोडक्ट। और अब देखिए जी, ये देखिए पाइप आता है इसके साथ, इस तरह का इतना लंबा पाइप आता है। अब क्योंकि हमको इसका बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो यूज़ करने का तरीका भी सही होना चाहिए। अब सबसे पहले हमको क्या करना है जी, यहाँ पे इंसर्ट करना है ये फोम। एक्चुअल में ये क्लीनर है, यहाँ से मैं प्रेस करूँगा तो इस तरह से फोम निकलेगी, दिखा देता हूँ मैं आपको, ऐसे फोम निकलेगी, ठीक है जी। अब क्लीनर को क्या करेंगे हम, यहाँ कर देंगे इंसर्ट और थोड़ा सा इस तरह से मैं यहाँ से प्रेस कर रहा हूँ, जितना क्लीनर डालना था उसमें मैंने डाल दिया, बाकी अब बचा लिया मैंने वेंट के लिए। अब चलते हैं ऊपर। अब देखो जी वेंट क्लीन करने, वेंट के अंदर सिंपल हमको ये फोम डालनी है, दिख रही है आपको। इसको इंसर्ट कर दीजिए अंदर और यहाँ से पूरी फोम भर गई। सेम इसी तरह से इस वाले में। ये हो गया डिब्बा जी ख़त्म। सेम इधर थोड़ा बहुत बचा हुआ है वो इधर भी कर देता हूँ। तो ये जी पूरा खाली हो गया। थोड़ा सा हमने डाला इवेपोरेटर कॉइल में, वो भी बहुत कम डाला। इस वाले में हमने पूरा कर पाए थे, इसमें पूरी तरह से नहीं हुआ, इसमें और इसमें रह गया। कहने का मतलब ये कि सफिशिएंट नहीं है ये एक बार कूलिंग करने के लिए। अब इसने कितनी क्लीनिंग की है वो भी आप देखोगे, लेकिन पहले ये समझ लीजिए इवेपोरेटर को क्लीन करना अगर आप एवरी ईयर अच्छी तरह से साफ कर लेते हो तो आपको डैशबोर्ड खोलने की जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन अगर आप इसको क्लीन नहीं करते, एक साल, दो साल, तीन साल, उसके बाद फिर आपको वो फुल्ली चोक जब कॉइल हो जाएगी तो आपको ये खोल के उतारना पड़ेगा और फिर साफ करना पड़ेगा। अब करेंगे हम फिल्टर को क्लीन। फिल्टर क्लीन करने के लिए सिंपल आपको सिर्फ पानी से इसको वॉश कर लेना है। कुछ गाड़ियों में आते हैं पेपर फिल्टर, जिनको इस तरह से क्लीन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उन्हें चेंज ही किया जाता है जी। और एक इंपॉर्टेंट चीज़, ये जो Cabin Filter है, गर्मियों के टाइम में आप पंद्रह दिन में, एक महीने में ज़रूर इसको क्लीन कर लीजिए। और इसको अगर क्लीन करते रहते हैं तो Cooling coil जल्दी गंदी होती ही नहीं। और इसको क्लीन करने के बाद आपको एसी भी बहुत अच्छा काम करता हुआ दिखेगा।
अब देखिए ये फिल्टर क्लीन हो गया। फिल्टर हमको करने हैं अब यहाँ पे फिट। फिट करना बिल्कुल सिंपल है। आपने इस तरह से इंसर्ट किया, ये इंसर्ट किया आपने और इसको ऊपर उठा देते हैं। ये पहला फिल्टर है, ऊपर उठा दिया। दूसरा वाला फिल्टर सेम वहाँ पे डाल देंगे। ये आ गया जी, दोनों फिल्टर कैप लगाएंगे। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये है गाड़ी टाटा पंच। तो इस गाड़ी में क्या है, फिल्टर अगर आप निकालते हैं तो यहाँ से एयर फ्लो आने लगता है। अदरवाइज आपके पास और कोई गाड़ी है, आपको लोकेशन चुननी होगी जहाँ से ब्लोअर फैन इंटेक करता है एयर को, वहाँ से आप स्प्रे डालिए ताकि मेन जो हमारा ये सोल्यूशन है ये Cooling coil तक पहुँच सके। अब आपको आगे दिखाता हूँ क्या करना है। इधर आइए, एक माइक्रोफाइबर टॉवल ले लीजिए आगे लगाने के लिए। एसी वेंट पीछे की तरफ कर दीजिए, ठीक है जी। ये दो हैं, ये भी इधर कर दिया मैंने, इसका इधर कर दिया। मकसद ये कि इसके अंदर से जो भी चीज़ निकलेगी वो मैं इसको रोक सकूं। अब क्या करना है, मुझे एसी ऑन करना है। एसी ऑन किया, कुछ निकला नहीं। सेकंड स्टेप क्या करना है मुझे, ये सिंपल मैंने ब्लोअर ऑन किया था। अब मुझे करना है इंजन स्टार्ट। इंजन स्टार्ट करने के बाद कंप्रेसर ऑन। इसका मेन काम क्या होता है, जितनी भी डस्ट वगैरह होगी ना, ये सबको डाइल्यूट करके अपने साथ ले जाएगा और नीचे वापस निकाल देगा नीचे ड्रेन लाइन से। एक तरह से पूरी लाइन वॉश आउट हो जाती है। अब सेम इस तरह से एसी ऑन करके गाड़ी को कम से कम पाँच मिनट तक छोड़ दीजिए। पाँच मिनट में होगा क्या, कॉइल के ऊपर जितना भी सोल्यूशन है वो पानी से वॉश हो जाएगा और वॉश होके नीचे निकलना शुरू हो जाएगा। अभी देखो जी, अप्रोक्स पाँच मिनट पूरे हो चुके हैं और हवा बिल्कुल चिल्ड आ रही है, ठंडी हवा आ रही है। एक चीज़ मुझे इस पर अलग दिख रही है, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, जो इसके फ्रेगनेंस है वो बिल्कुल फ्रेश फीलिंग दे रही है। लेकिन क्लीन कितना हुआ है वो देखने की बात है। Cooling coil कितनी साफ हुई उसके लिए पहले गाड़ी को बंद कर देते हैं, फिर कैमरा लेके चलता हूँ अंदर, आपको दिखाता हूँ कितनी कॉइल इससे क्लीन हो पाई है। और एक चीज़ यहाँ पे जो हमने डाला था अच्छी तरह से चला गया था पूरा अंदर। अब यहाँ से थोड़ा थोड़ा इसका जो पानी है वो टपक रहा है, थोड़ी देर टपकेगा, कोई बात नहीं है। अब देखो जी, फिल्टर रिमूव कर देता हूँ फिर से, ये भी आ गया बाहर। अब देखते हैं अंदर क्या है, कितनी क्लीनिंग की है इसने। अंदर देखो जी, कॉइल ये थोड़ी बहुत क्लीन की है इसने, लेकिन वो रिजल्ट नहीं है जो होना चाहिए। ये देखिए, अभी इस लोकेशन पे मेरे को आपको दिखाना और खुद साथ में देखना थोड़ा सा एक टिपिकल टास्क होता है, फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको दिखा सकूँ। ये देखो जी,
अब जी क्लीन तो हुआ है, लेकिन प्रॉपर जो क्लीनिंग होनी चाहिए
वो इसमें नहीं हो पाई है। जो क्लीनिंग अगर हम मैनुअल करते तो वो ज़्यादा बेस्ट तरीके से कर पाते। फिर भी इसका जो रिजल्ट था वो मैंने आपको दिखा दिया, अनबाइज्ड रिजल्ट, कोई किसी की तरह का वो नहीं रखा कि आप इसको लीजिए या मत लीजिए। कितनी क्वांटिटी थी वो भी आपको दिखा दिया मैंने कि ये पूरे में सफिशिएंट नहीं हो पाया, ये दो कैन होंगी तब जाके काम पूरा होगा। और ये मुझे अमेज़न पे मिला था पाँच सौ रुपये के आसपास। बाकी आप देख सकते हैं कब क्या ऑफर रहता है। Before and after cooling coil में कितना इफेक्ट आया वो आप लोग खुद देख सकते हैं। और हाँ, इस Cooling coil को मैं मैनुअली भी क्लीन कर सकता हूँ। अगर आप चाहते हैं कि मैनुअली इस गाड़ी का मैं क्लीन करके दिखाऊं तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपको इसका मैनुअली भी सिस्टम बता दूंगा कैसे करते हैं बिना किसी प्रोडक्ट को यूज़ किए हुए होममेड तरीके से। और हाँ, ये बात तो पक्का है कि इससे कहीं ज़्यादा बेहतर अच्छी क्लीनिंग हो पाएगी। उससे कम टाइम में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो instagram पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thanks for watching.